तुम डॉक्टर किस बेस पे भर्ती हुए?
ਢੋਲਕੀ ਬੇਸ ਤੇ।
लग रहा है वैसे।
हाँ जी, मैं एमबीबीएस, मैं पूरी डिग्री मेरे को चाइना में ਪੜ੍ਹਿਆ, ਸੂਈਆਂ ਨਾਲ ਇਲਾਜ ਮੈਂ ਕਰ ਲੈਣਾ।
कहाँ, किस जगह, यूनिवर्सिटी का नाम?
ਮੈਂ ਬਿੰਜਿੰਗ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ
बिंजिंग।
ਸੂਈਆਂ ਨਾਲ ਇਲਾਜ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਜਨਾਬ, ਟੀਕਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲਾਉਂਦਾ ਤੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਲਾਉਣੇ ਪਏ ਨੇ।
सुइयां का इलाज का तुम्हें नाम आता नहीं है, सुइयां तुमने याद रखी हुई हैं।
पिनिंग।
पिनिंग?
पिनिंग।
पिनिंग।
पिनिंग थेरेपी।
अकुपंक्चर को कह रहे पिनिंग।
ਇਹ ਪੈਂਚਰਾਂ ਵਾਲੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਲੱਗਦਾ।
अकुपंक्चर।
ਆਕੂਪੰਚਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗਾ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਸਿੱਧਾ ਕਿਹਾ, ਪੁੱਤਰ ਸੂਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ਲਾਉਣੀਆਂ ਬਸ।
एक साहब बाग में बताए जाते हैं, कश्मीर का शहर है जो बाग, डिस्ट्रिक्ट बाग है, तो वो सुइयों के साथ इसी तरह का एक पुरअसरार सा इलाज करते हैं हार्ट का, आर्टरीज खोलते हैं सुई मार के। खुद हार्ट अटैक हुआ, कराची गए हुए इलाज करवाने।
ਗੋਡਾ ਅਗਰ ਸੁੰਨ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਗੋਡਾ, ਉਹ ਤੇ ਸੂਈਆਂ ਲਾ ਦੇਣੀਆਂ 12, ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇਣਾ। ਔਰ ਮੈਂ ਹਿਸਾਬ ਲਾਇਆ ਸਾਰਾ ਫਰਾਡ ਹੈ। ਪੰਜ ਸੱਤ ਸੂਈਆਂ ਲਾਓ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ, ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਸੂਆ ਮਾਰੋ ਡਮ, ਉਹਦੀ ਚੀਖ ਕੱਢੋ, ਉਸ ਚੀਖ ਨੇ ਠੀਕ ਕਰਨਾ ਉਹਨੂੰ।
कैसे?
ਬਹੁਤੀ ਦਰਦ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀ, ਛੋਟੀ ਬੰਦਾ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ।
ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ, ਸਮਝਦਾਰ ਹੈ।
ये टेक्निक है कि बड़ी दर्द जो है वो छोटी दर्द को जायल कर देती है।
ਹਾਂਜੀ।
फर्क क्या है? वो डिस्कनेक्ट करना है ना, क्योंकि वो कंटिन्यूअसली हो रही, परपेचुअली हो रही है। आपने बड़ी दर्द इंड्यूस की, उससे वो डिस्कनेक्ट होगी। ये जो है ये आर्टिफिशियल थी, टेम्परेरी थी, ये ठीक हो जाएगी, वो डिस्कनेक्ट हो चुकी।
डाइवर्ट हो
कैसा तरीका है ये हमारा ओकाड़ा में इसके ऊपर एक मैं समझता था कि प्लेसिबो है ये, हमें लोग नफ्सियाती तौर पे इम्प्रेस हो जाते हैं। इसकी टेक्निक ये है जो वो बता रहा है, ये था फलकू, फलक शेर उसका नाम था, हाजी फलक, ही बिकेम हाजी फलक शेर।
हेलो,
जी हाँ।
देखो लोगों को आप जानते हैं, हवेली लखे, मियाँ मंजूर वट्टू के घर के बिल्कुल करीब, और एक फैज तकसीम करता था ना लोगों में।
हवेली लखे,
जी जी।
तो यही वजह है कि लोग उसकी रिस्पेक्ट करने लग गए, और वो फिर एफ्लुएंट भी बहुत हो गया वो वो तो बड़ा इलाज इलाज करता था, उसके बच्चों से उस तरह का मामला हो नहीं सका, ऐसा ही है ना?
जी हाँ जी।
और मेरे सामने उसने, क्योंकि मैं लेके गया था यहाँ से, शेख आफ्ताब साहब हमारे बड़े अजीज दोस्त थे, उनको कोई शटका टाइप कोई चीज़ थी जो उसने यहाँ से दबा करना काफ़ी हद तक रिलीफ दे दी उन्हें, तो मेरे सामने उसने किया। तो टेक्निक यही थी कि इतने जोर से दबाता था वो ये कि चीखें निकल जाती थी। आप घड़ी भर के लिए इधर मुतवज्जो होते उधर, क्योंकि ब्रेन का बड़ा गहरा ताल्लुक है ना, वो डिस्कनेक्ट हो जाता था। और कोई प्लेसिबो नहीं तो प्लेसिबो होगा तो वो टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट था,
ਉਹ ਫਿਰ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਦਰਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹੁੰਦੀ
<laughs> ये दर्द होती रही। हाउएवर उसके बाद फिर ये सिलसिला खत्म हो गया, ऑलमोस्ट खत्म हो गया।
ਹੈਲੋ, ਹਾਂਜੀ ਬੋਲੋ ਭਾਜੀ, ਹਸਪਤਾਲ ਬੈਠੇ ਆ ਯਾਰ, ਉਹ ਫਿਰ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇ ਰੋਟੀ, ਇਹਦੀ ਸ਼ੂਗਰ ਲੋ ਹੋ ਗਈ।
ਫੁੱਫੀ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਗਈ ਇਹਦੀ ਸ਼ੂਗਰ ਲੋ ਹੋ ਗਈ
ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਲੈ ਆਓ।
अच्छा शुगर में बंदा कमजोर होता है ना हमारा पूरा खानदान शुगर में भी इतना इतना मोटा है।
अच्छा ये क्या बात है? कुछ लोग शुगर से यूं होते हैं जैसे वोन आउट हो गए सूख सूख के बिल्कुल और कुछ और मोटे होते चले जाते
कि जब आप कह रहे हैं समटाइम्स वेट गेन होने लग जाता है तो जब आप इंसुलिन यूज़ कर रहे हैं पहले तो ये है ना कि आपके अंदर इंसुलिन नहीं है तो वो शुगर्स वेस्ट हो रही हैं। जब आप इंसुलिन लेना शुरू करते हैं इसका मतलब है देव स्टार्टेड वर्किंग तो जो कुछ आपने खाया है वो ग्लूकोज की फॉर्म में आपकी बॉडी में जमा होना शुरू हो गया बजाय इसके कि निकल जाए। तो उसकी वजह से वेट गेन होना शुरू होता है। प्लस ये कि फिर जब एक दफ़ा ग्लूकोज स्टोर होती जाती है फिर आपको और दिल करता है इसमें फैट्स भी बढ़ती हैं ग्लूकोज भी स्टोर होती है।
जॉर्डन 1921 में ब्रिटिश प्रोटेक्टरेट के तहत इसको कायम किया गया। 1946 में बरतानिया ने इसकी जान बख्शी कर दी जैसे अगले साल हमारी की थी। और खूब पंजे गाड़े रखे अपने।
शरीफ मक्का को खुश करने के लिए अंग्रेज़ों ने किया।
शरीफ मक्का भी एक अजीब कैरेक्टर था। उसने अपने एक बेटे को हिजाज़ मुक़द्दस का सरबराह बना दिया। एक को उसके छोटे भाई को उठाकर यहाँ उर्दन का सरबराह बना दिया जिसे 1951 में मस्जिद अक्सा में मर्डर कर दिया गया। और उसके साथ उसका पोता मौजूद था जो इस बादशाह का वालिद था।
हुसैन।
हुसैन और वो पता कैसे बचा? उसको भी गोली लगी।
अच्छा।
पोते को। उसके मेडल पे लगी। He was wearing a medal medal पे लगी और वो बच गया।
यूनिफॉर्म में होगा।
यूनिफॉर्म में। He became the king of Jordan and perhaps the longest tenure.
52 से 99 तक हुकूमत की उस बंदे ने।
ਵਾਹ ਵਾਹ
ऑलमोस्ट निस्फ सदी।
यस 47 इयर्स।
ਜਿਵੇਂ ਕਬੂਸ ਸਾਹਿਬ ਸਨ।
तो सुल्तान काबूस।
ਅੱਛਾ ਉਹ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਯਾਰ 50 50 ਸਾਲ ਇੱਕੋ ਹੀ ਬੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਕੀ ਮੌਤ ਪਈ?
मिल्कियत है बादशाहत है मोनकी मोनार्की।
जैसे वो क्वीन एलिजाबेथ मलका रही है जिवें।
हाँ जी में मलका रही है
ਇੱਥੇ ਵੀ 33 ਕੁ ਸਾਲ ਤੱਕ ਇੱਥੇ ਖੜੇ ਨੇ।
हाँ।
ਅੱਗੋਂ 17 ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ 50 ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਪੂਰੀ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਨਾ ਚੱਕਰਾਂ
इस खानदान ने तैंतीस साल हुकूमत की है। और अगर ये साल भी शुमार कर लिया जाए तो चौंतीस साल हो गई है।
क्या बात।
और जनाबे वाला मैं साबित कर सकता हूं कि ये साल उन तैंतीस सालों में शामिल होना चाहिए।
वो कैसे सर?
इसलिए कि यहां पर हु कॉल्स द शॉट्स.
ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ।
शकील साहब यहां पर अपॉइंटमेंट्स कौन करता है?
वही ना। वही कर रहे हैं भाई।
हुक्म किसका चलता है? सिक्का किसका चलता है? यही होती है हुकूमत और क्या होती? कोई खिलत तो नहीं पहनना होती।
लेकिन नवाज़ शरीफ की जो टर्म बनती है जो जो अनइंटरप्टेड नहीं था ना उनका वो तो शायद आठ दस साल भी ना बने।
खानदान की बात हो रही है।
बात
नहीं, नहीं प्राइम मिनिस्टर के तौर पे अगर आप नवाज़ शरीफ का निकालें।
नहीं, नहीं, बात खानदान की हो रही है ever since the Sharifs entered into the power echelon.
Yes.
We were in college those days अगर आपको याद हो 1985 आप तो निकल गए थे government college.
But he has not been ruling uninterrupted, ये है ना पॉइंट।
अनइंटरप्टेड तो नहीं है, लेकिन जब कैलकुलेट करते हैं ना, साल उतने ही बनते हैं। और 1985 से पहले when he became the No, वो तो सीएम तो 85 के नॉन पार्टी बेसिस पे हुआ था ना।
इंक्लूड CM. जी जी, उससे पहले minister भी, finance minister, exactly, yes Yes.
Finance minister, finance minister of Punjab. खजाने की कुंजी तेरे पास है, जब हमारे सुपरिंटेंडेंट ने कहा था कि खुदा के वास्ते हमारी कैंटीन बनवा दो, when he was our chief guest।
ਤੇ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ?
मैं उस वक्त चीफ प्रीफेक्ट था।
ਇਹ ਕੋਈ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਤੋਂ ਉਤਲਾ ਹੁੰਦਾ?
कॉलेज में
कॉलेज में।
ਇਹ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਤੋਂ ਉਤਲਾ ਹੁੰਦਾ ਕੁਛ?
ਯਾਰ ਬੜੀ ਔਖੀ
अल्लाह, क्यों यार, क्लास में
यार बब्बू मॉनिटर नहीं होता कॉलेज
ਸਿੱਧਾ ਮਨੀਟਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ, ਕਿਉਂ ਪੰਗਿਆਂ 'ਚ?
और मॉनिटर तो 50 होते हैं, प्रीफेक्ट्स भी बहुत होते हैं।
सर उसको समझाने के लिए मैंने
चीफ प्रीफेक्ट एक होता है तमाम कॉलेजेस का, तमाम कैंपसेस का, तमाम हॉस्टल्स का।
ਕੀ ਗੱਲ, ਪਿਸਤੌਲ ਲਾ ਕੇ ਕਾਲਜ ਜਾਂਦੇ ਸੀ?
वो कॉलेज काउंसिल का मेंबर होता है, वो इतना सारा ढेर सारा जुर्माना कर देता है।
ਆਏ ਹਾਏ।
यार जिस तरह आप लोग की पार्टी में जो लीड करता है बड़े बाजे वाला,
ਯਾਰ ਜਦੋਂ
बड़े बाजे वाला नहीं, क्लारनेट वाला।
हाँ क्लारनेट वाला जैसे,
ਹੈਲੋ ਭਾਈ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਹੈਗਾ, ਆਪਣੀ ਰਿਸਰਚ ਰਿਸਰਚ ਦਿਆ ਕਰੋ।
मैं रिसर्च बेस्ड ही बात कर रहा हूँ कि वो लीड नहीं करता।
ਨਹੀਂ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਕੀ ਕਸਮ ਚ ਕੀ?
ਲੰਬਰ ਤੇ।
बस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह।
ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪੜ੍ਹੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ, ਧਿਆਨ ਤੁਹਾਡਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗਾ।
क्यों पढ़े शकील साहब?
ਫੇਰ ਟੌਪ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ
मैं नहीं पढ़ता था
ਜੀ, ਠੀਕ ਹੀ ਕੀ ਦੱਸੋ।
किसने कहा अभी पढ़ते नहीं थे?
नहीं, वो देखो ना, क्योंकि मेरा तो पढ़ाई की तरफ ध्यान ही नहीं था, मैं तो सेल्स पाटा करने जाता था।
भाई। और यार टेक्स्ट बुक की तरफ ध्यान नहीं था, जो निसाब की किताबें हैं ना, मैं
सेल्स पाटा
तौबा,
वो नहीं पढ़ा करता था, बाकी तो पढ़ पढ़ के हवा हो जाता था मैं।
हमारे एक साथी थे एम ए न्याजी, उनकी अपनी अंग्रेज़ी इतनी अच्छी थी कि जब इंग्लिश का टीचर लेक्चर देता था वो पीछे बैठ के इतनी देर में छोटा सा नावल ख़त्म कर लेते थे।
क्या बात,
वो पढ़ लेते होते तो बिल्कुल ना।
वाह,
वाह,
आजकल एडिटर हैं नेशन के, जर्नलिज्म में मेरा उस्ताद है,
क्या बात,
न्यूज़ के एडिटर भी रहे वो, मोहम्मद अफजल न्याजी।
अ वंडरफुल राइटर।
मस्ट बी।
ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਬਿੱਲੇ ਕਾਹਦੇ ਲਾਏ ਸੀ ਇੰਨੇ ਉੱਥੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਾਲਜ?
इलेक्शन वाले दिन एक डॉक्टर हलीमा का और एक मियाँ सोहेल का, वो
ਆਹੋ
बिल्ले बिल्ले।
मेरा कज़न है,
क्या बना सर इलेक्शन का?
जीत गए और बड़े मार्जिन से।
ਜਿੱਤ ਗਏ ਭਾਈ,
गुड।
200 ਵੋਟ ਤੋਬਾ ਦਾ ਮੁਕਾਮ। ਕਈ ਤਾਂ ਭਾਂ ਦੇ ਡਰ ਤੋਂ ਪਾਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਉਹ ਆਇਆ ਹੀ ਉਹ।
नहीं नहीं, वो मेरी मोहब्बत, मेरी मोहब्बत में डालते रहे और उन सब का बहुत बहुत शुक्रिया।
ਇੱਧਰ ਆ, ਇੱਧਰ ਆ, ਇੱਧਰ। क्या बात
Doctor Halima will not disappoint you, never.
ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਵੀ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਵੀ ਐਵੇਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਲੜ ਜਾਵੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਸਾ ਜਿੱਤ ਜਾਵੇ।
ਸਾਡਾ ਹੀ ਪਾਸਾ ਜਿੱਤ ਸੀ, ਤੂੰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲਾ ਬਣ, ਸਾਡਾ ਪਾਸਾ ਤਰਾਏ ਵਾਰੀ ਜਿੱਤ ਸੀ।
ਇੰਨੀ ਕੁ ਗੱਲ ਏ ਮਾਂ, ਇੰਨੀ ਕੁ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਵਿੱਚ 900 ਪੈਂਚਰ ਲਾਇਆ। ਐ ਮੈਂ ਜੋ ਆਨਾ ਪਿਆ ਆ ਤੇ ਬੋਲਾ ਆ ਪਕੋਲਾ ਆ ਪਚੋਲਾ।
ਸਹਿਜ ਕਰ ਡੂਮਾ
ਹੈ।
ਲੈ ਇਹ ਕੋਈ ਲਫ਼ਜ਼ ਖੋਲੋ, ਇਹ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ।
ਤੇਰਾ।